यूथ होच्दल के शिलाने अस्तमारों में कोटा दक्षिन के मिधायक मान्य संदीब शर्मा जी नाडपुरा के मिधायका स्रीमतीर कल्पना दीवी जी स्रीमतीर के मिधायक में कोटा जिला यूवा खेल कुद अजिकारी यहां पर आए सभी अठिकिकन नौजवान साथियों खिलाड़ी साथियों मैं जुआ अफिर मनता देपूर बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं जिनोंने संसदी शित्र में एक जूट मिष्टा जूटोस्टल के निर्माण की सिर्कटिए हमारे पुर्वती संसदी जिरासिक्जी ने अपने संसद सांसद पोस्ट से इसकी प्रारभिकुट से शुवाद की यह पुरा प्रोजेक्ट साड़े पाच करोड रुपे का इस पुरा भौन बनेगा इसकी प्रारभिकुट से इस भौन में अभी साड़े तीन करोड रुपया खर्चोने का अन्पानित है आने वाले विद्यवर्श के अंदर जो बच्ची राची और आएगी और हम एक बैतिन तुईधा युद्धा युद्धोस्टल बना पाएं साथियों भारत के युवा आज पुरे देश के अंदर हमारे संस्क्रति हमारे विचारों को लेकर एक अग्रदूत के रुप में पूरे विष्ट के अंदर आगे पड़ रहे हैं भारत के युवा ओलंपिड हो तेरा ओलंपिक हो उसना उन खिलाडियों ने कई पड़क जीत कर भारत का गोरों सम्मान बढ़ाया हैं भारत के नौजवानों ने इस देश का संबाद बढ़ाया गोरों बढ़ाया हैं इसने हमारी जिन्मेदारी हो जाती है कि अब देश के नौजवानों को भारतिय संस्कति उनके विचार उनके अभव विविद्विद्विद्दाएं देखने का फ्रमण करने का मुका देश के नौजवानों को ने और इसी लिए संपूर देश के अंदर पिच्चासी से ज़्यादा ये जुआ चात्रवान मनाये गए इनके पीछे का मकसद ये हैं कि भारत के नौजवानों को भारत की विविद्विद्विद्विद्वाला देश जहां अलग अलग जाती अलग भाषा अलग अलग संस्कति अलग अलग पुरातर दुसंपनी हों चाया अलग विकास हों दोनों का विश्र भारत की देश तक तक साही थैसिला नासता तक भारत पिजया हमारी पुरातर की संस्कती हमें गोराश करती है को ही भारत का नया विकास हमें नई दिशा देने का काम करता हूँ बारत की प्राचिंतम गोरोशाली त्यास और प्रंप्राएं हों हमेशा में नई पेटा देने का काम करती है और इसलिए आजादी के बाद हमारे देश के दोजवानों ने अपनी बोतिक अग्भू सब्सा के कारण अपनी तक्निकी अग्भू सब्सा के कारण खेल प्तिवाओं के कारण और अन्य स्वल्वान के भूप से भारत का जैसों गोरोव पूरे बिश्म बढ़ाया था आज दुनिया के अंदर भारत एक ऐसा देश हैं जिसका जोजवान देश के अन्य अपने देशों के अंदर भी अपना सहिस्थित करने के अदूर समसा है दुनिया के किसी भी देश में चले जाएं उस दुनिया के उस देश के अंदर चाहे टक्नीकी हो चाहे सूसना प्रोक्रिटिंग हो चाहे कोपरेशनल हो चाहे इस्किल के रूप में हो भारत का नोजवान वहां भी देश्थित कर रहा है और यहां भी भारत के नोजवान के कारफ ने में स्टार्ट अप के कारफ भारत के नोजवानों ने दुनिया के विज्ञान और तख्णिक की सित्व में एक दिशादिने का काम किया आज हमें भारत के नोजवानों के गर्व है कि भारत के नोजवानों ने भारत की शक्ति और सामच को बढ़ाया है भारत के नोजवानों ने देश के हार्थिक और सामाजिक परिवत्तर में योगदान दिया है आज सारी धुनिया नहीं विशेश उत्वे हमारे देश की निगाएं हमारे नोजव सब्सक्राइब आज अदुद्ध आत्मिस्पास के साथ नए कोशल सम्ता के साथ नए नए शेक्तिक अंदर अपनी अदुद्ध कोशल को दिखाना है और आज इसलिए हम यह कह सकते हैं कि आने वाले समय के अंदर जब आजा दी के सो साल हों के सिताफ की वश्ट होगा दुनिय के अंदर भारत भारतिक और सामाजी कुछ से देश नहीं पूरे विश्म अजिल बंकिपर होगा उसका में कारणला भारत का नोजवान है और इसलिए हम भारत के नोजवानों को उनकी बहुतिक सम्ता के लिए जा अच्छे शिक्षा संस्कार के खिए वहीं वह भारत की गोर प्रमप्राओं को जाने इसके लिए उसको पूरे देश के प्रमप्र करने के आउस्सक्ता और यह जूद शात्रवास इसी तरीके से जाट ठेटने के इस्तान होंगे वहाँ पर विविन भारत की पूरी गोरुषाली प्रमप्राओं को दिखाने का एकर बुद के दिए इसल वहां अगोर्षाली प्रमप्रा है, हित्यास उसकी जानकारी पिले और आने वाले समय में भारत की प्यत्रवज्थ की दिकास की आद्रा का नया वध्यजन दिन्दुने. जहां हम हमारा गोरोशाली इत्यास, हमारी संस्कति, हमारे नोजवानों का देश के परती इत्यास, समर्पन, सेवा को याद करकर नोजवानों को नहीं पेटा देंगे, वहीं आजाने के बाद भारत के विकास की यात्रा को दिखाने का भी एक अजबुत के युवाच छात्रवासु और इसलिए मैं नोजवानों से यह अगरत करना चाहता हूं कि आएए अप सब बिलकर इन युवाच छात्रवासु को अपनी संस्कृति का केंद्ध बनाएं यहा ऐसे चर्चा समार के केंद्ध को भी युवाच छात्रवास को बनानी क्या हूश होता है। मुझे आशा है कि लोगतां के 17 साल की आत्रा के अंदर जहां देश के अंदर हमारे लोगतां के बुल्यों पाटूल बिख्वास हैं वहीं इस 79 साल के अंदर भारत के नोजवानों क इस देश की प्रगती पर इस देश के विकास में अपनी प्रतिफद्दा का युद्दान भी अब आने वाले समय के अंदर भारत के हर नोजवानों के मन में एक अपिलाशा होनी थी हमारे उस समय के नोजवानों ने आजादी के पहले देश को आजात कराने का युद्दान समें भी आजाजिकी लड़ाइंगे लाउस देशनकी देंग दिनी लेगिनी अब आजाजिके दैगिके बाग हमें भलिजाजो कर सकता हैं हमारे अजूद को चल के मार्दब्य को निपाते हूए अगर देश़ का सारा नोजवान इन मन कर मद बचन ऐसे काम करें ती मेरा भी वे कोई कोई कर्म है न्हें ख़ायवास की सामय सकती घM धर भारत के अधिन पती पर लेजाने का का और इसी लिए इनसरेखों का आगे बढ़ाने कि हो सकता है यह चाहरोफ उस इस संसरेख कि उजयुदारों के अधूल को त्युन को सामने लाने का काम ओपने मात यम्हां जब से कई गोश्टी क्ई हैं अरिक्रमा इरगन होते हैं ताकि दूर दुर दराज के गाहों के अंदर आदीवासी एलाके के नौजवानों को भी हम भारत की ठीकितारा में लाकर उनकी जो अधुद्ध खोशल है उनकी परतिभाओं उन परतिभाओं कोशल को आगे लाने का काम तो पिछले दिनों केत्रिये सबाकष में पार्लामेंट के सेंट्रोल में जब युआ संसद आयोजन हुई और जिस तरीके का नोजवान वाई युआ संसद भाया था जिस तरीके का टेलेंट था अर्भूद्वाक फोशल था मुझे लगा आने वाले समय के अंदर लोकतंत को रक्त्रा के अंदर हो चाहे हमारे विकास के अनायां हो तक्षिंटी के हो इंजिनिंग्स शेक्टर हो विज्ञान सेक्टर हो सामाज इट्षित हो हर स्थित्र के अंदर भारत का नोजवान उच्त कुछ-पुछ-बुद काम कर रहा है इसलिए मैं नोजवानों से यहां तोजार पाइस का ये साल आजादी का अम्रत महुसों हम सब के लिए नया संकल्प का पर्षू हम सब के सामुई प्रयार्शों से हम अपने अपने शिर्टों के अंदर अधून काम करकर एक भारत को नई दिशा देने का काम करें भारत को राष्ट के निर्बाड में अपना यो पर आवास बच जाएगा जब विविन तरह के संस्कुटिक संस्कुटिक गन्मिद्या हम यहां पर करेंगे जो हमारे खिलाडी दूर्ध दूराज के गाउं से आते हैं या जब कभी नेस्टाल या इंटरनेंट प्रिनामेंट होते हैं जब उद्यार्ची आते हैं उनको ठे कि हमारी जुआ बच्चियों ने अग्वूद फुट्बोल में कोशल किया आज वो टीम नेशनल लेबिल पर लिखने का काम दिया इसलिए पेल्फूद मत्ताले और जुआ मत्ताले दोनों का एक अजबूद मिश्टन है कि नोजवान जाज शिक्षा के अजबूद कोशल से निकले वहां खेल कि अजबूद कोशल को भी प्राप्ट करने का कोशिश करें ताकि आने वाले समय में जब कभी ओलिम्पिड हो तो ओलिम्पिड में सबसे ज़्यादा प्रद का नोजवान हो किसी के साथ आप तो को बहुत बहुत कर दा है बहुत बहुत होड़ा है कि रहने वागत